सर्वेभ्यो नमो नमः। आपके अपने YouTube channel study sir ji में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से NCERT के कक्षा सातवीं की sanskrit पुस्तिका ruchira के चौथे पाठ हास्य बाल कवि सम्मेलन के बारे में पढ़ेंगे। आप लोगों से अनुरोध है, यदि आप चैनल पर नए हैं अथवा अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं आज का पाठ हास्य बाल कवि सम्मेलन। पाठ पढ़ने से पहले कुछ ध्यान देने योग्य बातें। अस्मिन् पाठे, इस पाठ में, अधः नीचे, अंतः अंदर, बहिः बाहर, नीचैः नीचे, पुनः दोबारा इत्यादीनि इस प्रकार के अव्यय पदानि सन्ति, अव्यय पद हैं। एषाम ये सारे, त्रिषु लिंगेषु तीनों लिंगों में, त्रिषु वचनेषु तीनों वचनों में, सर्वासु विभक्तिषु सभी विभक्तियों में एकमेव रूपम भवति, एक प्रकार से ही रहते हैं, विकारो न जायते, इनमें परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात जितने भी अव्यय पद होते हैं वो तीनों लिंगों में, चाहे वो पुल्लिंग हो, स्त्रीलिंग हो अथवा नपुंसकलिंग हो, इसी प्रकार तीन वचन, चाहे एक वचन हो, चाहे द्विवचन हो, चाहे बहुवचन हो, और जितनी भी हमारी प्रथमा से लेकर के सप्तमी तक विभक्तियां हैं, इन सभी अवस्थाओं में एक जैसे ही होता है, मतलब इनमें कभी भी परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, आइए श्लोक देखते हैं। सदृशं त्रिषु लिंगेषु सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु यन्न वेति तदव्ययम्। अर्थात तीनों लिंगों में एक समान और सभी विभक्तियों में जो एक समान रहता है, तीनों वचनों में जो एक समान रहता है, उसे हम अव्यय के नाम से जानते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का पाठ हास्य बाल कवि सम्मेलन। हास्य अर्थात कॉमेडी या मजाकिया, बाल कवि सम्मेलन बच्चों का कवि सम्मेलन, मजाकिया, मजाकिया तौर पर बच्चों का कवि सम्मेलन। विविध वेशभूषाधारिणः चत्वारः बालकवयः मंचस्य उपरि उपविष्टाः सन्ति। विविध वेशभूषाधारिणः अर्थात अनेक प्रकार के पहनावे और आभूषण को धारण करके चत्वारः चार बालकवयः बाल कवि मंचस्य उपरि मंच के ऊपर उपविष्टाः सन्ति बैठे हैं। आप चित्र में देख सकते हैं ये चार बाल कवि हैं जो अलग अलग प्रकार के वस्त्र और आभूषण पहन करके मंच के ऊपर बैठे हैं।
अधः नीचे, श्रोतारः श्रोता लोग जो सुनने वाले लोग हैं, ये देखिए मंच के नीचे बैठ करके ये जो है कविता सुनने के लिए आए हुए हैं, ठीक है। हास्य कविता श्रावणाय श्रवणाय, हास्य कविता को सुनने के लिए उत्सुकाः सन्ति, उत्सुक हैं और कोलाहलम कुर्वन्ति और शोर मचा रहे हैं, ठीक है। जितने भी दर्शक हैं ये सब कवि को कवियों को सुनने के लिए आतुर हैं और शोर मचा रहे हैं। आइए देखते हैं संचालक महोदय क्या कह रहे हैं। संचालक जो मंच का संचालन करता है। अलम कोलाहलेन, अरे शोर मत कीजिए। अद्य परम हर्षस्य अवसरः, आज बहुत ही खुशी का विषय है। यत् अस्मिन् कवि सम्मेलन, यत् जो अस्मिन् कवि सम्मेलन, इस कवि सम्मेलन में काव्य हंतारः, काव्य की हंत हत्या हंतारः अर्थात हत्या करने वाले या कविता को खराब करने वाले, कालयापकाशो समय को गंवाने वाले अथवा समय को खराब करने वाले, भारतस्य भारत के हास्य कवि धुरंधरः, भारत के धुरंधर हास्य कवि समागताः आए हुए हैं। ये ही इन सबका करतल ध्वनिनः तालियों से वयम एतेषां स्वागतम कुर्मः, हम सब इनका स्वागत करते हैं। संचालक ने कहा कि भारत से या भारत के ऐसे ऐसे कवि आए हैं जो कविताओं को नष्ट करने वाले या खराब करने वाले हैं और समय खराब करने वाले कवि हमारे बीच में आए हुए हैं, उनका स्वागत करें। सबसे पहले देखिए गजाधर। गजाधर क्या कहता है? सर्वेभ्यो रसिकेभ्यो नमो नमः, सभी रसिकों को नमस्कार है। रसिक अर्थात आनंद उठाने वाले, जो हास्य कविता का आनंद उठाने के लिए आए हुए हैं, उनके लिए उन्होंने क्या कहा? नमो नमः, सभी को नमस्कार है। प्रथमम पहले, तावत अहम आधुनिक आधुनिकम वैद्यम, उन्होंने क्या कहा? प्रथमम अर्थात पहले, तावत अहम सबसे पहले मैं, आधुनिकम वैद्य अर्थात जो आजकल के डॉक्टर हैं, आजकल के जो वैद्य हैं, उद्देश्य स्वकीयम काव्यम श्रावयामि, मैं उनको उद्देश्य बना करके स्वकीयम काव्यम अपना काव्य श्रावयामि सुना रहा हूँ। अर्थात जो पहला हमारा गजाधर नाम का जो कवि है वो कह रहा है कि मैं आपको जो कविता सुनाने जा रहा हूँ आजकल के डॉक्टरों से संबंधित है, ठीक है। देखिए क्या सुनाते है वो। वैद्यराज्यो वैद्यराजो नमस्तुभ्यं यमराजो सहोदरो, यमस्तु हरति प्राणानो वैद्यः प्राणान धनानि च। जो गजाधर है वो अपनी कविता सुना रहा है। वैद्यराज नमस्तुभ्यं, हे डॉक्टर आपको नमस्कार है।
यमराज सहोदरो, आप क्या हैं? यमराज के क्या हैं? सहोदर हैं। सहोदर था सगे भाई हैं। ठीक है, क्या कह रहा है गजाधर कि सभी डॉक्टरों को मेरा नमस्कार है। वो क्या है? आजकल के जो डॉक्टर है यमराज के सहोदर अर्थात सगे भाई हैं। यमस्तु हरति प्राणानो, जो यम है, यमराज है, वह तो सिर्फ प्राणों को हरति मतलब हरता है। जो यमराज है वो सिर्फ हमारे प्राण ही लेता है, लेकिन वैद्यः प्राणान धनानि च, जो वैद्य हैं वो प्राण भी लेते हैं और ऊपर से पैसे भी ले लेते हैं। अर्थात मजाकिए तौर पे कह रहा है कि जो आजकल के डॉक्टर हैं वो सिर्फ प्राण ही नहीं लेते, वो प्राण के साथ पैसे भी ले लेते हैं। इसलिए उनसे अच्छा तो यमराज ही है जो सिर्फ प्राण ही लेता है, पैसे से उससे लेना देना नहीं है। सर्वे उच्चैः हसंति, ये सुन करके सभी ऊंची आवाज़ से हंसने लग जाते हैं। आगे देखते हैं दूसरा हमारा कवि कौन है, कालांतकः। कालांतक देखिए कवि आ गया। देखिए कालांतक क्या कह रहा है, अरे वैद्यास्तु सर्वत्र, अरे जो डॉक्टर होते हैं वो तो सभी जगह होते हैं, परंतु नाते ममादृशाः कुशला, परंतु मेरे जैसे कुशल डॉक्टर आपको नहीं मिलेंगे। अब मैं कैसा कुशल डॉक्टर हूँ? जनसंख्या निवारण, अर्थात जनसंख्या को कम करने वाले। मतलब डॉक्टर तो आपको हर जगह मिलेंगे, लेकिन जनसंख्या को कम करने वाला मेरा जैसा डॉक्टर आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। हम लोग अस्पताल क्यों जाते हैं? अपनी दवाई करा करके अपने आप को स्वस्थ करने के लिए। लेकिन ये क्या कह रहा है कि जनसंख्या निवारण अर्थात मारने में मेरे जैसा डॉक्टर कोई दूसरा नहीं मिलेगा। ममापि काव्यम, मेरा भी काव्य कविता, इदम शृण्वन्तु भवन्तः, आप लोग सुने। चिता प्रज्वलितां दृष्ट्वा वैद्यो विस्मयमागतः, नाहं गतो न मे भ्राता कस्येदं हस्तलाघवम्। देखिए कविता में क्या कह रहा है कि चिंता प्रज्वलितां दृष्ट्वा, चिता को प्रज्वलितां दृष्ट्वा जलती हुई देख करके वैद्यो विस्मय मागतः, जो डॉक्टर है वो आश्चर्यचकित हो जाता है, अर्थात हैरानी में पड़ जाता है। क्यों पड़ जाता है? क्योंकि नाहम गतो न मे भ्राता, अर्थात ना तो मैं गया इसको मारने के लिए, ना मैं भ्राता, ना तो मेरा भाई। डॉक्टर का भाई कौन है? यमराज। डॉक्टर कह रहा ना तो इसको मैंने मारा, ना तो मेरे भाई ने मारा। कस्येदम हस्तलाघवम, तो फिर यह किसके हाथ की लाघवम अर्थात सफाई है, अर्थात इसको किसने मारा है। ठीक है, देखिए डॉक्टर का कह-, कालांतक का कहना है तो जिस व्यक्ति की ये चिता जल रही है इसको ना तो मैंने मारा है ना तो मेरे भाई यमराज ने मारा है, फिर पता नहीं किसके हाथ की सफाई है, अर्थात इसको किसने मारा है। सर्वे पुनः हसंती, सभी फिर से हंसने लग जाते हैं। आइए देखते हैं अगला कवि आता है जिसका नाम है तुंदिलहा। तुंदिल अर्थात जिसकी तोंद बड़ी होती है। हमने देखा ना बहुत सारे लोगों की पेट आगे निकल आती है तो उसे कहते हैं तोंद। तो बड़ी तोंद वाला देखिए कवि आता है और क्या करता है आकर के, तुंदस्य उपरि हस्तम आवर्तयन, तुंदस्य ऊपर अपनी तोंद के ऊपर हस्तम आवर्तन मतलब हाथ फेरता है। मतलब कविता सुनाने के लिए आता है और जैसे ही खड़ा होता है तो अपनी तोंद के ऊपर हाथ फेरना शुरू कर देता है। तुंदिलो अहम भो, अरे मैं तोंदू हूँ, तुंदिल हूँ, ममापि इदम काव्यम श्रूयताम, मेरा भी यह काव्य कविता सुने, जीवने धार्यताम च, और अपने जीवन में धारण कीजिए। तुंदिल जो कवि है वो क्या कह रहा है कि मैं भी कविता सुना रहा हूँ, उसको आप लोग सुनिए और अपने जीवन में धारण कीजिए। आगे देखते हैं क्या कह रहा है। परान्न प्राप्त दुर्बुद्धे माँ शरीरे दया कुरु, परान्न दुर्लभम लोके शरीराणि पुनः पुनः। तुंदिल कह रहा परान्न, परान्न अर्थात दूसरों का अन्न या भोजन, प्राप्त मतलब पा करके, दुर्बुद्धे अरे दुष्ट बुद्धि वाला व्यक्ति, अरे मूर्ख व्यक्ति, दूसरों के अन्न को प्राप्त करके माँ शरीरे दया कुरु, शरीर पर दया मत करो। जो तुंदिल है जो जिसका तोंद पेट आगे निकला हुआ कह रहा है कि दूसरों के अन्न को प्राप्त करके, अर्थात अगर दूसरे व्यक्ति का भोजन हमें मिल जाए तो उस समय हमें शरीर पर दया नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए? क्योंकि परान्न दुर्लभम लोके, दूसरे का अन्न इस संसार में दुर्लभ है। शरीराणि पुनः पुनः, लेकिन शरीर तो बार बार मिलती रहेगी, अर्थात एक बार मर जाओगे फिर दोबारा शरीर धारण करके आ जाओगे, फिर मरोगे फिर दोबारा शरीर धारण करके आ जाओगे। इसलिए अगर दूसरे का भोजन मिले तो उसे तो खा लेना चाहिए, अपने शरीर पर दया नहीं करनी चाहिए, भर पेट खाना चाहिए, खूब खाना चाहिए, ठीक है। सर्वे पुनः अट्टहासम कुर्वन्ति, सभी लोग फिर से जोर जोर से हंसने लग जाते हैं। आगे देखिए तुंदिल, आगे ये तुंदिल की जो काव्य रचना थी वो हमने पढ़ लिया है। आगे देखिए चारवाक, अगले जो कवि हैं वो कौन है? चारवाक। आम आम हाँ हाँ, शरीरस्य पोषणम सर्वथा उचितमेव, शरीर की का पोषण हमेशा ही उचित होता है, अर्थात हमें अपने शरीर का रख रखाव पालन पोषण करना चाहिए। यदि धनम नास्ति, यदि धन नहीं है, तदा ऋणम कृत्वापि पौष्टिकम पदार्थः एव भोक्तव्यः। यदि धन नहीं है हमारे पास अपने शरीर को पोषण करने के लिए, तब हमें क्या करना चाहिए? ऋणम कृत्वापि, ऋण करके भी पौष्टिक पदार्थों को एव भोक्तव्य मतलब खाना चाहिए। हमारे पास पैसे हो या ना हो, हमें उधार लेकर के भी पौष्टिक पदार्थ खा करके अपने परिवार और अपने शरीर का पालन पोषण करना चाहिए। तथा कथयति, इसलिए कहा गया है। देखिए चार्वाक कवि क्या करें, यावत जीवे सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पीबेत। जब तक जियो सुख से जियो, चाहे ऋण और क्या करना, जब तक जियो तब तक सुख से जियो, ऋणम कृत्वा घृतम घृतम पीबेत, और ऋण लेकर के घी पियो। घी पीने का तात्पर्य है अर्थात पैसे लो, और अगर हमारे पास पैसे नहीं हैं तो सुख से जीने के लिए हमें ऋण लेना चाहिए और अच्छी अच्छी चीज़ें खाना चाहिए। ठीक है। श्रोतारः तर्हि ऋणस्य प्रत्यर्पणम कथम, तो जो श्रोता लोग होते हैं, जो कविता नीचे बैठ के सुन रहे हैं, वो कह रहे हैं तर्हि तब ऋणस्य ऋण का प्रत्यर्पणम कथम, ऋण को वापस कैसे करेंगे। तो चार्वाक जो ऋषि, वो चार्वाक जो कवि हैं वो क्या कह रहे हैं, श्रूयताम मम अवशिष्टम काव्यम, अरे अभी तो मेरी कविता बची हुई है, श्रूयताम उसको सुनो। घृतम पीत्वा श्रमम कृत्वा, घृतम पीत्वा अर्थात पौष्टिक चीज़ों को खाना, फिर श्रमम कृत्वा फिर परिश्रम करना, ऋणम प्रत्यर्पणे जने, जब परिश्रम करेंगे तो हमें धन की प्राप्ति होगी, उसी से ऋणम प्रत्यर्पये जनः, लोगों के जो पैसे हमने ऋण के तौर पर लिए हुए हैं उसको वापस कर देना है। काव्य पाठ श्रवणेन उत्प्रेरित उत्प्रेरितः, काव्य कविता को सुनने से प्रेरित एकः बालकोपि, एक बालक भी आशु आशु कविताम रचयति, मतलब तुरंत वहीं पर एक कविता बना लेता है। आशु कविता मतलब तुरंत उसी क्षण एक तुरंत कविता उसने बना लिया। और हास पूर्वम का चा श्रावती, और हंसता हुआ अपनी कविता सुनाता है। कौन? जो वहाँ पर दर्शक के रूप में बैठे हुए लोग हैं उनमें से एक बालक तुरंत अपनी एक नई कविता बनाता है और हंसते हुए सुनाता है। देखिए बालक क्या कह रहे हैं, श्रूयताम सुनो, श्रूयताम भो, अरे सुनो सुनो, ममापि काव्यम, मेरी भी कविता। गजाधरम कविम चैव तुंदिलम भोज्यलोलुपम कालांतकम तथा वैद्यम चार्वाक्यम चा नमाम्यहम। अर्थात गजाधर कविम चैव, जो यमराज रूपी जो गजाधर कवि हैं उनको, तुंदिलम भोज्य लोलुपम, और जो खाने के लालची हैं, तुंदिल जो तोंदूराम है उनको, कालांतकम तथा वैद्यम, अर्थात जो कालांतक नाम के कवि हैं उनको, और वैद्यम जो वैद्य हैं, और चार्वाकम चा नमाम्यहम, और चार्वाक नामक कवि को मैं नमस्कार करता हूँ। ठीक है, बच्चा क्या कह रहा है? अरे सुनो सुनो, मेरी भी कविता सुनो। गजाधर यमराज को, जो अन्न का लालची है, जो दूसरे के भोजन का लालिश तुंदिल है उसको, दसवें ग्रह धुंध को, और वैसे ही कालांतक को मैं प्रणाम करता हूँ। ठीक है, काव्यम श्रावयित्वा, कविता को सुना करके, हा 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 इति कृत्वा हंसति, हा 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 इस प्रकार करके हंसने लगता है। अन्य चापी हंसंती, और वहाँ के जो लोग हैं वो भी सब मिल करके हंसने लगते हैं। सर्वे गृहम गच्छति, और इस प्रकार सभी लोग अपने अपने घर को जाते हैं। आइए इस पाठ के शब्दार्थ देखते हैं। अधः नीचे, कोलाहलम शोर, काव्यहंतारः काव्य को नष्ट करने वाले, कालयापकाः समय बर्बाद करने वाले, धुरंधराः श्रेष्ठ, यही आइए, करतल ध्वनिनः तालियों से, अरसिकेभ्यः नीरस जनों को, स्वकीयम अपने, मादृशाः मेरे जैसे, हस्तलाघवम हाथ की सफाई, तुंदस्यो तोंद के ऊपर, अवर्तयन फेरता हुआ, धार्यताम धारण करें, परान्नम दूसरों के अन्न को, पौष्टिकः पुष्टि देने वाला, प्रत्यर्पणम लौटाना, अवशिष्टम बचा हुआ शेष, उत्प्रेरितः प्रेरित होकर, श्रावयति सुनाता है, भोजलोलुपम खाने का लोभी। तो बच्चों इस प्रकार हमने ये चौथा पाठ बाल हास्यबालकविसम्मेलनम् इसको पढ़ा। आशा करता हूँ निश्चित रूप से आपको पाठ समझ में आया होगा। बहुत ही जल्दी इस पाठ के प्रश्नोत्तर के साथ दूसरी वीडियो के साथ आप लोगों के सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक आप लोग इस पाठ को पढ़िए, समझिए और study sir ji के साथ बने रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।